गुरु भगवान के शुक्राने हैं। हमारे गुरु दादा भगवान, गीता भगवान, अम्मा जी को नमन है, साष्टांग प्रणाम है। इस संसार के सभी देवी देवताओं को हमारा नमन है, साष्टांग प्रणाम है। इस संसार के सभी प्राणियों को हमारा नमन है। गुरु भगवान के शुक्राने हैं। जीवन की दो घटनाएँ आपको सुनाते हैं। एक तो अमेरिका की बात है और एक भारत की। अमेरिका में एक काफ़ी दिन हो गए, पुरानी बात है, एक ऑफिस के आगे बड़ी सी गाड़ी आकर रुकती है। शीशा नीचे होता है, करता है वो आदमी अंदर जो बैठा होता है, और आवाज़ लगाता है, स्टीव इधर आओ। लोग ऑफिस में अंदर जा रहे होते हैं तो स्टीव सुनता है और तुरंत आता है, सर गुड मॉर्निंग सर। तो बातें होती हैं इन दोनों के बीच में। दो चार लोग देख रहे थे, वो खड़े हो जाते हैं वहाँ साइड में पीछे की तरफ। गाड़ी चली जाती है, वो बुलाते हैं, स्टीव इधर आओ, ये तो कंपनी का प्रेसिडेंट हैं, तुमसे बात कर रहे थे। कहता है हाँ। अरे तो कंपनी का प्रेसिडेंट हैं, मतलब कंपनी का प्रेसिडेंट अमेरिका में वो एक काफ़ी हाई पोस्ट है, उनके ऊपर फिर मैं डायरेक्टर्स, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, वो सब। तो तुम तुम्हें कैसे जानते हैं, तुम कैसे बात कर रहे थे? तो कहता है देखो बड़ी अजीब सी घटना है, बड़ी अजीब सी बात है। करीब 20 साल पहले इस कंपनी में हम दोनों का इंटरव्यू हो करके और हम दोनों सेलेक्ट हुए थे। आज मैं वहीं पर हूँ, वर्कर हूँ, और ये प्रेसिडेंट हो गए। कहते हैं अरे ऐसे कैसे हुआ, ऐसे कैसे हुआ, साथ में तुम दोनों एम्प्लॉय हुए थे? हाँ दोनों साथ में एम्प्लॉय हुए थे और ये प्रेसिडेंट हो गए और मैं वैसे ही रह गया। ऐसे कैसे हुआ, ये कैसे हो सकता है? बोला एक बात काफ़ी समय पहले मुझे समझ में आई, मेरी कमी। मैंने नौकरी ज्वाइन की थी, इन्होंने कंपनी ज्वाइन की थी।
जैसे मान लीजिए कंपनी का नाम जनरल इलेक्ट्रिक है, तो इन्होंने जनरल इलेक्ट्रिक को ज्वाइन किया और मेरी कंपनी है, मुझे ग्रो करना है, ऐसा भाव रखकर इन्होंने काम किया और आज ये कंपनी के प्रेसिडेंट हो गए। मैंने नौकरी ज्वाइन की, बीस डॉलर की नौकरी, बीस डॉलर मिलते थे, मैं उतना ही काम करता था जितने पैसे मिलते थे। आज भी मैंने सुना है कुछ बच्चों को बात करते हुए, बात तो पहुँच जाती है घूम फिर कर इधर उधर से, किसी कंपनी में काम करते हैं वो, तो एक लड़के ने मुझे बताया कि उसके साथी ये कहते हैं ज़्यादा काम मत किया करो, बीस हज़ार रुपये तनख्वाह है, बीस हज़ार का ही काम करो, इससे ज़्यादा क्यों काम करते हो। लेकिन मैंने सत्संग सुना है तो मैं ज़्यादा काम करता हूँ, मुझे लगता है मुझे अच्छा काम करना चाहिए। और बॉस वगैरह कह भी रहे हैं मेरा प्रमोशन करने के लिए, तो अब पता नहीं उनका क्या होगा जो भी। तो मेरा एटीट्यूड था कि नौकरी है, नौकरी करनी है, काम उतना करना है जितने पैसे मिलते हैं। और इन्होंने अपनी कंपनी समझकर काम किया तो आज ये यहाँ पहुँच गए, राइज कर गए, और मैं वहीं का वहीं रह गया। मैं आज भी नौकरी कर रहा हूँ, आज भी मेरी जो थिंकिंग है वो वही है, नौकरी करनी है, नौकरी करनी है, वही पैसे मिलने हैं, वही सुबह उठना है, वही काम पर जाना है, वही रात को घर पहुँचना है, सो जाना है, सुबह उठना है, नौकरी पर जाना है। मेरा ये एटीट्यूड रहा। लेकिन आप लोग पूछ रहे हो तो मुझे समझ में आ रहा है, मेरी अपनी कमी मुझे मालूम थी, लेकिन आज मुझे अच्छे से समझ में आ रहा है कि मेरी क्या गलती थी। चलिए एक उदाहरण लेते हैं भारत का। यहाँ पर भी थोड़ी पहले की बात है, हो गए होंगे करीब बीस साल पुरानी बात है। तो दो मेजर जनरल ने प्री मेच्योर रिटायरमेंट लिया, रिटायरमेंट से पहले रिटायरमेंट ले लिया, पाँच साल पहले। पच्चीस तीस साल की नौकरी वो कर चुके थे, दोनों ने रिटायरमेंट लिया है सोच कर के हम अपना अपना काम करेंगे। और अभी की बात है, बीस साल बाद वो लोग मिले तो ये कहता है एक, एक जना तो करोड़ों की कंपनी का मालिक हो गया और एक जना अभी भी काम ढूंढ रहा है।
बीस साल हो गए, अभी भी काम ही ढूंढ रहा है, काम करे छूट गए, करे छूट गए, नहीं कर पाया, चला नहीं पाया, ये नहीं वो नहीं, ऐसे नहीं वैसे नहीं। तो जब मिलते हैं तो ये कहता है जो अभी तक काम ढूंढ रहा था कि तुम मुझे अपने यहाँ रख लो, तो कहता है ठीक है, रह जाओ मेरे यहाँ। तो कुछ दिन नौकरी करके एक दिन ऑफिस में ही वो लोग बैठे होते हैं, तो ये पूछता है जो नौकरी ज्वाइन करके इसके आया हुआ है, एक बात बताओ, तुम इतना राइज कर गए पीछे के बीस सालों में कि करोड़ों की कंपनी के मालिक हो, और मैं अभी तक काम ढूंढ रहा था, अब तुम, तुम्हारे यहाँ भी नौकरी कर रहा हूँ, तो क्या कारण है? तो ये जो कंपनी का ओनर होता है ये कहता है देखो एक थोड़ी सी कड़वी बात बताऊं, है सच्ची, पर सुनने में तुम्हें अच्छा नहीं लगेगा। आज से पचास साल पहले लगभग जब हमने मिलिट्री की नौकरी ज्वाइन की थी भारत सरकार की, तो हम लोग पोस्टिंग हमारी जहाँ थी वहाँ से बैरक्स हमारे जहाँ सोने की जगह होती है, खाना और सोना, वो दो किलोमीटर दूर था। हम लोग जहाँ पर हमारी सेवाएं थी वहाँ जाते थे, वहाँ रूम्स भी थे, कुछ काम होते थे, सब तरह के जॉब थे, और वापस बैरक्स पर आकर सो जाते थे, खाना वाना खाते थे, सोते थे। एक रात की बात है, मैंने साढ़े नौ बज रहे थे, मैंने तुमसे कहा वो आज ऑफिस उसके कमरे की लाइट और पंखा खुला छोड़ाए हम, गलती हो गई मुझसे, रोज़ मैं बंद करके आता था क्योंकि हम लोग ही लास्ट में निकलते हैं, मैं बंद करके आता था, आज खुले रह गए, मुझसे बड़ी भूल हो गई, मैं वापस जा कर के बंद करके आता हूँ, तुम चलते हो क्या? तो तुम्हारा जवाब था अरे सरकारी लाइट है, सरकारी वो है, क्या करना, बत्ती पंखा तो सरकारी, लाइट तो सरकारी, और फिर हम तो नौकरी कर रहे हैं, कौन सी हमारी लाइट है, हमारा पंखा है, कौन सा हमारा ऑफिस है, हमारा है क्या, हम तो नौकरी कर रहे हैं। तुम सो गए, मुझसे रहा नहीं गया और मैं उठकर गया, लाइट पंखा बंद करके आया वहाँ का। मुझे ऐसा लगा मेरा ऑफिस है, मुझे ऐसा लगा मेरा काम है, मुझे ऐसा लगा, लगता था भारत देश मेरा देश है, मैं भारत के लिए काम करता हूँ, मैं नौकरी नहीं करता, मैं भारत की सेवा करता हूँ। और तीस साल बाद जब हम लो-, हम लोगों ने रिटायरमेंट लिया, तुम्हारी सोच मेरी सोच ये थी कि हम अपना काम करेंगे। आज बीस साल बाद मैं कहाँ से कहाँ पहुँच गया और तुम आज भी नौकरी कर रहे हो, क्योंकि तुम्हारा एटीट्यूड था नौकरी तो करनी है। तुमने ऑफिस को भारत सरकार का, बिजली पंखा भारत सरकार की, हमारा क्या है, तो तुम्हारा क्या है, तो तुम आज भी कुछ अपना नहीं बना पाए, आज भी तुमको नौकरी करनी पड़ रही है।
तो दो दृष्टांत हमको बताते हैं जीवन जीने का तरीका। हम कैसे जी रहे हैं। हमारा घर हमारा घर है और हमारे घर की बाहर की सड़क, कोशिश कर सकते हैं दिन में एक बार तो सफाई करा दें, कुछ नहीं तो कर्मचारी को महीने के कुछ पैसे दे दें जो कर्मचारी आते हैं, भैया यहाँ की सड़क अच्छे से साफ कर जाया करो। चाहे वो थोड़ा सा एरिया है आपका, पर वो साफ दिखाई देगा, आपको भी अच्छा लगेगा। और कुछ लोग तो ऐसा भी करते हैं, पूरे मोहल्ले की सड़क का ले लेते हैं, अडॉप्ट कर लेते हैं, कर्मचारियों को एक्स्ट्रा पैसे देते हैं महीने के, पूरे मोहल्ले की सड़क साफ रहती है। अब मेरा मोहल्ला है, इतना भी नहीं है हमारा, मेरा घर है, अंदर का घर तो मेरा है, बाउंड्री के बाहर का घर या बाहर की जगह वो तो मेरी नहीं है, वो तो सरकारी है। हमारी सोच कैसी है? संत की सोच सोच होती है सारा विश्व मेरा घर है, सारा विश्व मेरा परिवार है। स्वामी रामतीर्थ कहते थे मैं सारा भारत हूँ, सारा विश्व मेरा अपना आप है। और हम क्या कहते हैं? भारत या अपना शहर या अपना मोहल्ला, कितने को अपना कहते हैं हम? कहते हैं हमारे मोहल्ले में, कहते हैं हमारे, हमारी सोसाइटी में, हमारे एरिया में, हमारी कॉलोनी में, ऐसे बोलते हैं। लेकिन क्या हम सोचते हैं हमारी कॉलोनी? क्या मानते हैं हमारी कॉलोनी, हमारा एरिया, हमारा मोहल्ला, हमारी सोसाइटी, क्या हम मानते हैं? हमारा घर बढ़िया होता है। आज सुबह एक मैसेज था बेंगलोर से एक साधक का कि हमारी सोसाइटी में कुछ सर्वेंट क्वार्टर्स हैं, तो एक आदमी है वो, उससे हम कभी-कभी अपना काम लेते हैं। तो आज सुबह उसके घर जाना हुआ किसी कारण से, कुछ मुझे बताना था, उसका फ़ोन मिल नहीं रहा था। तो मैं, मैंने देखा उसका कमरा झांक करके पूरा सीलन से भरा हुआ था, पूरा सीलन। बेंगलोर में शायद बारिश थोड़ा ज़्यादा होती है यहाँ से, तो पूरा उसका कमरा सीला हुआ था। तो मैंने उससे कहा कि इसको ठीक करा लो, रिपेयर करा लो, छत को रिपेयर करा लो। तो कहता है कि साहब पीछे लॉकडाउन से जब तक जब से ही हुआ है, दो साल से कुछ यहाँ सोसाइटी में काम नहीं हो पाया, कुछ काम मुझे भी नहीं मिलता है, नहीं तो मैं ठीक करा लेता। और सोसाइटी ने भी कुछ ध्यान नहीं दिया क्योंकि हर तरफ थोड़ा दिक्कत है। तो फिर इन्होंने साधक ने लिखा कि मैंने उसको कहा कि जितना खर्चा होगा मैं दे दूंगा, तुम करा लो इसको।
क्या हम एक आदमी जिससे हम काम लेते हैं उसको भी अपना आदमी समझते हैं और उसको भी नहीं समझते? माई जो घर में आती है, तनख्वाह देते तो हैं हम, तनख्वाह तो देते हैं, ये हमारी, हमारी सेविका है। क्या ऐसा मानते हैं ये हमारी सेविका है? भगवान ने कहा सब मम प्रिय सब मम उपजाए। गीता में भगवान ने कहा है सब मुझे प्रिय हैं, सब मेरे अपने हैं। हम कितनों को अपना कहते हैं? हम, हमारे पति, हमारी पत्नी, हमारे दो बच्चे, एक बच्चा, जो भी जिसके जितने हैं, बस ये मेरा परिवार है। माँ बाप भी पराये हो जाते हैं एक समय के बाद, उनको भी वहाँ छोड़ दिया गांव में, अब उनको कोई लाता भी नहीं है घर पर, रहते नहीं है वो, रहना नहीं चाहते शहर में, रहना कैसे चाहेंगे? उनको अपना घर लगता ही नहीं है वो, क्योंकि बहू कहती है मेरा घर। अब बहू कहती है मेरा घर, तो सास कैसे कहेगी मेरा घर? तो गांव के घर में रहेगी। हम लोग अपनी सोच को देखें, दो दृष्टांत बताते हैं। एक सर्वे हुआ अमेरिका में ही, एक कंपनी में, वहाँ सौ से ज़्यादा लोग काम करते थे। तो रिपोर्ट्स जब आई तो वहाँ के जो managing director, board of directors चौंक गए उस रिपोर्ट को देखकर। उसमें तीन सवाल थे। पहला, आप किसके लिए काम करते हो? मतलब सवालों पर न जाएं, हम उस पर जाते हैं, जवाब लोगों के क्या थे। निकल के ये आया कि साठ, सौ में से साठ लोग, साठ परसेंट, सिक्सटी परसेंट, साठ लोग सिर्फ नौकरी के लिए आते थे वहाँ पर। जब उनसे पूछा गया आप किस लिए आते हो यहाँ? नौकरी के लिए। और किस लिए आते हैं? क्या करने आते हो? नौकरी करने आते हैं। कितने पैसे मिलते हैं? बोले इतने मिलते हैं। इससे ज़्यादा काम करना चाहोगे या इससे कम? तो बोले कम करना पड़े तो और अच्छा है, पर बॉस किच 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 करता है तो उतना काम तो हम करते ही हैं जितनी तनख्वाह मिलती है। तो नौकरी के लिए आते हैं हम। साठ परसेंट लोग नौकरी के लिए आते थे। बीस परसेंट रिपोर्ट देखकर चौंक गए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। उसमें ये लिखा था कि बीस लोग इसलिए आते हैं कि दूसरे लोगों को भड़काएं, ये कंपनी ख़राब है, ये कंपनी बेकार है, कुछ अच्छी नौकरी देखते हैं, चलो हम कोशिश करते हैं, तुम भी कोशिश करो, बेकार है यहाँ, बकवास है, यहाँ का बॉस बेकार है, यहाँ का ये बेकार है, यहाँ का वो बेकार है, बोले कंपनी की बुराई करते हैं वो। सौ में से बीस लोग वो होते हैं जो कंपनी की बुराई करते हैं।
आप चार सेवाधारी रख लीजिए, उनमें एक ऐसा होगा तो तीनों को भड़काता रहेगा, क्यों काम करते हो इतना, क्या ज़रूरत है इतना काम करने की, अरे छोड़ो, अरे रहने दो, मालिक अपने आप देख लेगा, अरे जब कहेगा तब कर देंगे, अभी क्या ज़रूरत है, आराम करते हैं, चलो घूम आते हैं, चलो ये चलो वो। एक सेवाधारी चार में से ऐसा ही निकलेगा उल्टा। और दो इसलिए काम कर रहे होंगे, नौकरी करनी है, क्या करें, नौकरी करनी है। और एक अच्छा काम करता होगा। ये मैं आपको रफ आइडिया बता रहा हूँ, क्योंकि घर में चार सेवक से ज़्यादा लोग रखते नहीं हैं, आमतौर पर देखा गया है ऐसे, जैसा भी है, किसी की कोई किसी की कोई वो नहीं। उदाहरण ये है कि सौ में से साठ लोग नौकरी करने आते थे, बीस लोग भड़काने आते थे, काम बिगाड़ने आते थे, नौकरी को ख़राब बताते थे, कंपनी को बेकार बताते थे, अस्सी, ठीक है, बीस लोग काम करने आते थे। ये अमेरिका की कंपनी की रिसर्च बता रहा हूँ आपको। केवल बीस लोग काम करने आते हैं सौ में से, काम करना है, कंपनी कंपनी है। और वो कहते भी हैं, जब बात करो ना, आजकल इस चीज़ का क्या रेट चल रहा है, ये चल रहा है, अच्छा दूसरी जगह तो ये मिल रहा है, नहीं हमारी कंपनी का तो ये रेट है। उनका जो लैंग्वेज होती है वो होती है हमारी कंपनी, भाषा जो उनकी होती है वो होती है हमारी कंपनी। तो ऐसे करके हम देखें अपनी तरफ, हम घर को तो अपना कहते हैं, हमारा घर, हमारा घर, लेकिन क्या वाकई में हम अपना घर समझते हैं? अगर अपना घर समझेंगे, देखिए गुरु कहते हैं भगवान का घर है, ठीक है, आप तुरंत मेरी बात को काट रहे होंगे, अपना घर कहाँ, आप तो रोज कहते हैं भगवान का घर है, चलो भगवान का घर है, और हम किसके हैं? बीवी बच्चों के। हम किसके हैं? भगवान के। अच्छा, हम भगवान के और भगवान का घर, when A equal to B and B equal to C, then A equal to C, ये ट्रिग्नोमेट्री की एक थ्योरम है। भगवान हमारे, हम भगवान के, भगवान का घर तो हमारा घर, ठीक है, भाषा बिल्कुल ठीक है। भगवान का घर है, हम भगवान के हैं तो हमारा घर, भाषा बिल्कुल ठीक है। अगर भगवान का घर है तो दुनिया किसकी है? भगवान की दुनिया है। मोहल्ला किसका है, शहर किसका है, देश किसका है?
क्या हमें होता है मेरा भारत महान? कि जिसको होता होगा मेरा भारत महान, अपने बच्चों को बाहर पढ़ने के लिए नहीं भेजेगा, इस देश में पढ़ाएगा। आप क्या सोचते हो थोड़ा सा ज़्यादा पैसा कमा लेगा? मैं तो उन बच्चों को देखता हूँ जो अमेरिका में हैं। कई सारे बच्चे जो हमारे सत्संग में थे, इस समय कई सारे बच्चे विदेशों में हैं, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, दुबई, कनाडा, जगह जगह हैं। मैं जानता हूँ वो अपनी निगाह में कुछ नहीं है, सिर्फ पैसा ज़्यादा कमा रहे हैं, यहाँ से थोड़ा सा ज़्यादा, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। वो उनकी कोई हस्ती नहीं है, उनकी कोई औकात नहीं है, उन्हें कोई नहीं जानता वहाँ पर, बल्कि नीची नज़रों से देखते हैं, यू ब्लैक, काले हो तुम। ऑस्ट्रेलिया के लोग तो गोरे हैं, अमेरिका के लोग तो गोरे हैं, कनाडा के लोग तो गोरे हैं। वो काला करके देखते हैं इन लोगों को, नीचा करके देखते हैं। मंजूर है थोड़े से पैसे के लिए, और ये दिखाने के लिए, माँ बाप को ये दिखाने के लिए हमारे बच्चे विदेशों में काम करते हैं, और वो ये दिखाते हैं यहाँ के लोगों को हम विदेश में काम करते हैं। पर आज भारत में विदेश में कोई विशेष अंतर नहीं है, बल्कि यहाँ हम खुनकी से रहते हैं, अपने देश में रहते हैं, मेरा भारत महान। और वहाँ तुम ना भारतीय हो ना अमेरिकन हो, तुम हो क्या? तुम अपनी निगाह में ही कुछ नहीं हो, तो दूसरी निगाह में, दूसरे की निगाह में क्या हो तुम? उन लोगों से मेरा प्रश्न है, तुम दूसरों के, वहाँ के लोगों की निगाह में क्या हो तुम? कुछ लोग जवाब दे पाएंगे, कुछ लोग चुप हो जाएंगे। कुछ लोग जवाब इसलिए दे पाएंगे कि वहाँ पर वो अच्छी तरक्की कर गए, क्योंकि उनको, उन्होंने काम को बहुत अच्छे से किया। जो बात मैं ले रहा हूँ टॉपिक, वो वहीं पर आ जाते हैं घूम फिर करके कि उन्होंने काम को बहुत अच्छे से किया। और भारत में भी अगर कोई काम को बहुत अच्छे से करता है, मैंने एक उदाहरण लिया मेजर जनरल का, कि उन्होंने काम को बहुत अच्छे से किया, अपना काम, और उनकी कंपनी आज करोड़ों की कंपनी है। और जिसने नौकरी करनी है, नौकरी करनी, नौकरी तो करनी है, वो आज कुछ भी नहीं है, नौकरी है। तो रूल तो सब जगह अप्लाई करेगा। आप इसी रूल को विदेश में अप्लाई करो, भारत में कुछ दिक्कतें हैं भारत में, ठीक है, कुछ दिक्कतें हैं, कुछ आसानियाँ विदेशों में हैं, बिल्कुल ठीक है, लेकिन अपना देश अपना देश होता है, अपना घर अपना घर होता है। बाकी सबकी मर्जी है, जो चाहो सो करो, जो बात सही है वो सही है, वो बता दी जाती है। बाकी तो जिसको जैसे करना होता है करे, क्या हो गया, सब बढ़िया है, सब कुछ भगवान का है।
अब देखिए, अक्सर हमारी बात चलती है, हम भगवान के हैं। ईश्वर अंश जीव अविनाशी, भगवान ने कहा ईश्वर अंश, भगवान का अंश है ये जीव। मम एवांशो जीव लोके, इस लोक में ये जीव मेरा ही अंश है। ये संसार एक दिन हमें मिला और छूट जाएगा। शुरू में बताया काम करना है तो ऐसे करो, मेरा काम है, भगवान का काम है, मेरा काम है, भगवान का काम मेरा काम, भगवान का घर मेरा घर, मेरा घर भगवान का घर, भगवान का घर है, भगवान का काम है। बढ़िया तरह से करो। हाँ, हम सब भगवान के हैं। अंदर में कोई ऊंच नीच जाति भेद है ना, किसी को मंदा करके देखना, कम करके देखना, नीचा करके देखना। मंदा किसनो आखिए जो है ही करतार। मंदा खराब कम किसको देखें जब सब रूप में है ही भगवान, या भगवान से आए हम सब। किसी को खराब करके मत देखो। ठीक है, कोई आदमी अच्छा काम कर पाता है, कोई नहीं कर पाता है। कोई काम को बहुत बढ़िया कर लेता है, कोई नहीं कर पाता। और जैसे डील करना है आपको करो, पर अंदर मन मत खराब करो, क्योंकि मन मैला तो हमारा मन मैला। गंदा कपड़ा किसको अच्छा लगता है? गंदा कपड़ा किसको अच्छा लगता है? गंदा कपड़ा तो नहीं अच्छा लगता। अब कोई हो सकता है ऐसा कहे मुझे गंदे कपड़े अच्छे लगते हैं, ठीक है, उसकी चॉइस है, पर आम तौर पर गंदा कपड़ा किसी को नहीं अच्छा लगता। इसी ऐसे ही गंदा मन, गंदा मन, गंदा मन कौन? जिसमें द्वैत भरा पड़ा है, दूसरा, ये दूसरा, वो दूसरा, ये ऐसा वैसा, ये वो, ये वो। देखिए, हम सब भगवान के हैं, भगवान से आए, एक दिन भगवान के पास वापस जाना है। मान्यता कर ली हमने संसार में आकर कि घर मेरा, परिवार मेरा, ये मान्यता कर ली। हमको मान्यता करने की आदत बचपन से है। मम्मी पापा ने कहा हम तुम्हारे मम्मी पापा, हमने उनको कहना शुरू कर दिया ये मेरी मम्मी, ये मेरे पापा। कैसे? कैसे का जवाब नहीं है, बस मान्यता है, मान लिया। उन्होंने भी मान लिया हमारा बच्चा, हमने भी मान लिया उनको। कोई मर जाए उनमें से तो हम कुछ नहीं कर सकते। माँ मर गई, पिता मर गए, बच्चा मर गया, कोई कुछ नहीं कर सकता। किसी के हाथ में कुछ नहीं है, कोई किसी का नहीं है। छोड़कर टाइम आ गया जिसका, वो छोड़कर एकदम चल देता है।
कोई किसी का नहीं है। को काहू को नहीं प्रीतम जान लियो मन माही। गुरु ग्रंथ साहब ने कहा, इस संसार में कोई किसी का नहीं है। हे प्यारे, अपने मन में ये बात जान लो, अपने मन में कहना मत किसी से। कहने से बुरा लगता है, तकलीफ होती है, परेशान होता है, जिससे कहो अच्छा नहीं लगता। कहना मत, पर अंदर में जान लो कि हम सब भगवान के हैं। हम सब भगवान के हैं, सब। ऐसा नहीं मैं, आप, ये, वो, हम सब भगवान के हैं। कोई माने नहीं माने, हम सब भगवान के हैं। बहुत से लोग नहीं मानते, हम भगवान को नहीं मानते, कहते हैं। कहने से क्या होता है? कहते रहो। तांबे की चीज़ तो तांबे की है, लोटा, गिलास, है ना, चम्मच, कढ़ाई तांबे की मान लीजिए। स्टील की चीज़ें स्टील की होती हैं, कटोरी, गिलास, चम्मच, थाली, कढ़ाइयाँ, स्टील की चीज़ स्टील की, प्रेशर कुकर भी आते हैं आजकल स्टील के। स्टील की चीज़ स्टील की होती है, सब चीज़ स्टील की है, स्टील। तो जैसे जो है वो ऐसे है। मान लो हम सब भगवान के हैं, हैं। अब कोई कहे मैं नहीं मानता ये कटोरी स्टील की है, उसके नहीं मानने से क्या होता है? <laughs> कटोरी तो है ही स्टील की, नहीं माने तो। ऐसे हम सब भगवान के, गुरु ने कहा, सब शास्त्रों में लिखा है हम सब भगवान से आए हैं। अब कोई माने ना माने कोई फर्क नहीं पड़ता, हम सब हैं ही भगवान के। लड़की का विवाह होता है, कहती है मैं इस घर की हूँ, विवाह हो जाने के बाद दो दिन बाद आती है वापस घर, वो पैर फेरने कहते ना, वापस आती है तो कहती है हमारे घर में तो ना वो चीज़ बड़ी बढ़िया है, वो चीज़ बड़ी बढ़िया है, वो चीज़। तो माँ सोचती है दो दिन में वो घर तेरा हो गया, यहाँ बचपन से लेकर बाईस साल तक पच्चीस साल तक जितने की भी वो है तो यहाँ रही, ये तेरा घर, अब वो तेरा घर हो गया। तो हम लोग मान्यता बदलने में होशियार हैं, हम लोग झट मान्यता बदल लेते हैं अपनी। पहले एक बच्चा मेरा, फिर दो बच्चे मेरे, फिर तीन बच्चे मेरे, फिर चार बच्चे, फिर पहले तो आठ आठ होते थे ना, आठ बच्चे हमारे, एक मर गया उनमें से, अब सात बच्चे हमारे। वह पहले तो आठ कहते थे तुम, नहीं वो एक रहा नहीं ना। मान्यताएँ तो हैं सब ये, और है क्या? मान लिया, जैसे मान लो कोई कोई बच्चे रहते हैं सात, ये पांच तो ना मेरे बच्चे हैं और दो ही मेरे नहीं हैं। क्या मतलब? ये सुनते नहीं है मेरी बात, मैं नहीं मानता इनको अपना बच्चा। कहते ना कोई माँ बाप कह देते हैं, ऐसे पिता कह देते हैं अक्सर ही, ये मेरा बेटा बिल्कुल नहीं है। अरे भाई तुम्हारे दो ही बच्चे हैं, एक बेटा एक बेटी, बेटा मेरा बिल्कुल नहीं है, क्यों बात नहीं सुनता? मान्यता ही तो है, मान लिया तो मेरा है, नहीं माना तो मेरा नहीं है।
तो गुरु कहते हैं भगवान हमारे हैं, मान लो, उससे क्या फ़ायदा होगा? Live in the world but not of the world. संसार में रहो, संसार में सब काम करो, सेवा करो, प्रेम से रहो, खूब पैसा कमाने का शौक है पैसा कमाओ, अच्छे काम करो, दान पुण्य करो, सेवा करो, सब बढ़िया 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 सब करो, और आखिर में जब भगवान के पास जाओ तो मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं, वापिस। जन्म मरण के चक्कर में दुख रूप संसार में फिर नहीं आना। मान्यता सही करनी पड़ेगी हमको अपनी। मान्यता बदलना खूब आता है हमको। बचपन में भी आप देखते होंगे स्कूलों में जब हम किसी किसी बच्चे के ना टेंथ तक दो तीन स्कूल चेंज हो जाते हैं। पहले कहता था ये दोस्त मेरे, अब वो छूट गए नया स्कूल, अब ये दोस्त मेरे, छूट गए फिर नया स्कूल, अब ये दोस्त मेरे। टेंथ करके अब नए स्कूल में चला गया, अब ये दोस्त मेरे। ट्वेल्थ करके फिर नए किसी उसमें चला गया ग्रेजुएशन में, अब ये दोस्त मेरे। कौन से दोस्त मेरे? पुराने सब छूट गए, नए बन गए। मान्यता ही तो है। कोई बच्चा किसी का पेन चुरा लेता है तो थोड़े दिन बाद कहने लगता है पेन मेरा है। थोड़े दिन बाद क्यों कहता है? कहीं पकड़ ना जाए, पकड़ जाएगा तो देना पड़ेगा वापस। नहीं पकड़ा गया, नहीं पकड़ा गया, अब पेन रखा हुआ है अपने पास, अब वो ऐसे दिखाएगा नया खरीद के लाया हूँ। वो दूसरा कहेगा मेरे पास मेरा ये मेरा पेन है, बोला, तेरा पेन है, मैं लेकर आया हूँ तीन दिन पहले। अच्छा क्यों भाई, पेन तो एक से मिलते हैं। अब उसका पेन हो गया वो। तो मान्यता बदलना हमको खूब आता है। भगवान से हमारा नित्य योग है, संसार से हमारा नित्य योग नहीं है, हमेशा नहीं रहेगा। जन्म से पहले संसार हमारा नहीं था और शरीर छूटने के बाद संसार हमारा नहीं रहेगा। बीच में हमारा दिखता है, ऐसा लगता है हमारा धर्मशाला का कमरा हमारा नहीं होता, बीच में लगता है। धर्मशाला कमरा तो इसलिए कहते हैं हमारा है, अंदर में मालूम है आए थे एक दिन, एक दिन जाएँगे, तो कहने लगते हैं मेरा कमरा मेरा कमरा, पर जाते समय ताला और चाबी सब वहाँ जो इंचार्ज होते हैं उनको दे करके चले जाते हैं छोड़कर। जरा नहीं कहते मेरा कमरा, मेरा कमरा छूट रहा है, क्योंकि पहले से मालूम है कमरा इनका है, धर्मशाला वालों का, मेरा नहीं है।
घर में क्योंकि पैदा हुए थे तो रटा दिया गया तेरा घर, तेरा घर, तेरा घर। अब हमने कहा मेरा घर, मेरा घर, मेरा घर, पकड़ लिया। जब छूटता है तो दुख होता है, बहुत दुख होता है। इसलिए गुरु हमको सच बताते, थोड़ा सा कड़वा तो लगता है। जैसे उसने कहा ना, मैं सच बात बताता हूँ, वो रात जब मैंने कहा पंखा बत्ती चला छोड़ाए हम, तो तूने कहा कौन सी हमारी है, आज भी तेरी वही है ना, अलग अलग दृष्टांत अलग अलग तरह से फिट होता है। वही बात हमारी, मैंने यहाँ हमने अपना मान लिया तो हर चीज़ हमको दुख देती है। वहाँ उसने अपना नहीं माना था, कोई परवाह नहीं, लेकिन उसकी वो आदत आज दिन तक उसको मालिक नहीं बनने दिया। वो आदत की वजह से वो आज दिन तक मालिक नहीं बन पाया, नौकरी करता रहा, क्योंकि नौकरी करने आया था। मान्यता है ना, मान्यता को ठीक करना। स्पिरिचुअलिटी में मान्यता फ़र्क होती है, संसार में मान्यता फ़र्क होती है। दोनों को अगर हमने ठीक ठीक समझ लिया तो बस बेड़ा ही पार है। लिव इन द वर्ल्ड, संसार में रहो तो ऐसे रहो, बढ़िया काम करो, बढ़िया तरह से रहो, बढ़िया तरह से रहो, बढ़िया तरह से काम करो। और जब स्पिरिचुअलिटी की तरफ, दिन में दोनों चीज़ें होती हैं ना, स्पिरिचुअलिटी की तरफ जब बैठे भगवान के लिए तो बस मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं। वह काम के समय सिर्फ ये रहेगा कि काम बढ़िया करना है, अंदर में मालूम रहेगा ये संसार भगवान का है, काम भी भगवान का है। भगवान का काम है इसीलिए तो बढ़िया करते हैं। मेरा क्या काम है, मेरी दुनिया है कहाँ, भगवान का काम है इसलिए बढ़िया करते हैं। सब भगवान के रूप हैं, सबके लिए काम करते हैं, सबकी सेवा करते हैं। देखिए एक और दृष्टांत याद आ गया मुझे इसी तरह का। एक लड़का पहली बार गांव से नौकरी अप्लाई की थी दिल्ली में, तो जाता है दिल्ली के लिए। घर की चिक चिक से परेशान हो गया था, ये करो ये मत करो, ये करो ये मत करो। पहुंचता है नौकरी के वहाँ पर, दस लड़के और आए हुए थे, ये ग्यारहवां था। कुछ वरांडा सा था बाहर, अंदर ऑफिस था, फिर ऊपर स्टेयर्स जाती थी। एक इंटरव्यू नीचे होना था, एक इंटरव्यू ऊपर होना था। वो जाके बैठा तो कुर्सियाँ जो पड़ी थी टेढ़ी मेढ़ी लड़कों ने करी, आपस में बातें करने लग गए। इसने दो कुर्सी थी, दोनों को सीधा रखा दीवार के साथ में और एक कुर्सी पे बैठ गया। इतने में देखता क्या है कि बत्ती चल रही है सामने, उधर दूसरी तरफ बिजली जली हुई थी। उठता है, जाकर बिजली बंद करता है, फिर आके बैठ जाता है।
टॉयलेट आती है बीच में, टॉयलेट में जाता है अंदर। टॉयलेट में एक नल खुला पड़ा था, उस नल को बंद करता है, टॉयलेट होकर के आकर के फिर बैठ जाता है। इधर इंटरव्यू हो जाता है, फिर ऊपर जाते हैं बच्चे। तो ऊपर जब ये जाता है तो देखता है सीढ़ियों से चढ़ करके जब अंदर को चला, फिर वहाँ वरांडा था, एक कुर्सी बीच में रखी थी। सब लड़के निकल गए आगे, इसने कुर्सी को उठाया, साइड में रखा, फिर आगे गया, फिर वहाँ बैठ गए सब बच्चे। फिर वो लोग वैसे ही टेढ़ी मेढ़ी कुर्सियाँ करके बातों में लग गए। ऊपर अनाउंसमेंट हुआ कि ये लड़का सेलेक्ट हो गया है एक। तो बाकी जो दस लड़के थे उन्होंने हल्ला मचा दिया, इंटरव्यू तो हुआ नहीं है ऊपर वाला, ये कैसे सेलेक्ट हो गया है? बोले हमको जो इंटरव्यू लेना था वो तो नीचे ले लिया एक, दूसरा इंटरव्यू लेना था प्रैक्टिकल। हमने एक बत्ती जला रखी थी, कुर्सियाँ टेढ़ी मेढ़ी तुम लोगों ने कर ली, हमने सीधी रखी हुई थी, इसने दो कुर्सी टेढ़ी थी उनको सीधा किया तब बैठा। बत्ती एक जली पड़ी थी, इसने जाकर बत्ती बंद करी। टॉयलेट में हमने नल खुला छोड़ दिया था, ये जब गया इसने वो नल बंद किया। हम सारी चीज़ कैमरा से ऑब्जर्व कर रहे थे। ये लड़का अपने काम में बहुत माहिर निकलेगा और तुम लोग आलतू फालतू तुम नौकरी करने आए हो, तुम यहाँ काम अच्छा करने नहीं आए। ये अच्छा काम करेगा, तुम सिर्फ नौकरी करोगे। हमें नौकर नहीं चाहिए, हमें अच्छा काम करने वाला चाहिए। इसलिए इसका सिलेक्शन हो गया। आज वो लड़का सोचता है जो मेरे घर में मेरे पापा डांटा करते थे, बत्ती बंद करो, नल खुला छोड़ दिया वॉश बेसिन का, नल बंद करो, ये बंद करो, वो बंद करो, रात को किवाड़ खुली रह गई, इनको बंद करो, ऐसे वैसे ऐसे वैसे, जितना पापा कहा करते थे, मम्मी कहा करती थी, मम्मी कहती थी टाइम पर खाना खा लो, मम्मी अपनी बातें कहती थी, वो आज सब मुझे याद आ रही हैं और इन्हीं की वजह से मेरा सिलेक्शन हुआ है। ऐसे है संसार। गुरु भगवान के शुक्राने हैं, हमको सही समझ देते हैं, हमको सारा ज्ञान, सारी बात, ठीक है ना, व्यवहारिक भी समझना है, पारमार्थिक भी समझना है। भगवान की बात आए तो उसमें हम खरे उतरें, व्यवहार की बात आए तो हर काम बढ़िया तरीके से करना, अपना समझ के करना। ये दुनिया भगवान की है मतलब मेरी है, मुझे काम करना है, भगवान की दुनिया है ना, इसमें मुझे काम करना है। कहने को मेरे लिए अंदर में जानता है मेरा यहाँ कुछ भी नहीं है, सब कुछ भगवान का है। हम तो भगवान का काम करते हैं, भगवान की सेवा करते हैं, भगवान के लिए करते हैं। गुरु भगवान के शुक्राने हैं। आज थोड़ा गला बैठा हुआ है तो यहीं पर पूरा करते हैं। राधे राधे भगवान जी, राधे राधे भगवान जी, राधे राधे भगवान जी।